अब भारत उस्थिती की तरफ बढ़ रहा है जब गाउं के पास ही ऐसे क्लस्टर बनेंगे जहां फूड प्रोसेसिंग से जुड़े उद्योग भी लगेंगे और पास ही उससे जुड़े रिशर्च सेंटर भी होंगे यानि एक तरफ से हम कह सकते हैं जय किसान जय विज्ञान और जय अनुसंद्धान इन तीनों की ताकत जब एक जुड़ होकर काम करेगी तब देश के ग्रामिन जीवन में बहुत बड़े बड़लाव होने तैय हैं बिहार में तो इसके लिए बहुत संभावनाए हैं यहां के फल चाहे वो लीची हो जरदालू आम हो आमला हो मखाना हो या फिर मदूबनी पेंटीज हो ऐसे अनेक प्रोड़क्ट बिहार के जीले जीले में हैं हर एक जीले के अपनी पहचान है हमें इन लोकल प्रोड़क्स के लिए और ज्यादा वोकल होना है हम लोकल के लिए जीतना वोकल होंगे उतना ही बिहार आत्मनिर्भर बनेगा उतना ही देश आत्मनिर्भर बनेगा साथियों मुझे खुशी है कि बिहार के युवा विशेश तोर पर हमारी बहने पहले से ही इसमें सरानिय योगदान दे रही है श्री विधी धान की खेती हो, लीज पर जमीन लेकर सबजी उगाना हो, अज्जोला सहीत दूसरी जैविक खादों का उप्योग हो, क्रिशी मिशिनरी से जुड़ा, हायरिन सेंटर हो, बिहार की स्त्री शक्ति भी आत्मि निर्वर भारत अभ्यान को ताकत देने में आज आग हैं, पुरणिया जिले में मक्का के व्यापार से जुड़ा, अरण्यक एप्पियो और कोशिक शेत्र में महिला डेरी किसानों की कौशी की मिल्क प्रोडूइसर कंपनी, ऐसे अनेक समू प्रसमस्रिय काम कर रहे हैं, प्रेरक काम कर रहे हैं, अब तो हमारे ऐसे उत्सावी दिवाओं के लिए, बेहनों के लिए केंद्र सरकार ने विशेस फंड भी बनाया है, एक लाग करोड रुपिय के इस इंफ्रस्रेक्टर फंड से ऐसे एप्पियों, कुरुशी उत्पादक संगों को, सहकारी समूओं को, गाउं में भंडारान, कोल्ड स्टोरेज और दूस पिस्री सुविधाय बनाने के लिए आर्थिक मदद आसानी से मिल पाएगी, इतना ही नहीं, हमारी बहनों के जो स्वयम सहायता समू है, उनको भी अब बहुत मदद दी जा रही है, आज बिहार में स्थिति ये है, कि वर्थ 2013-14 की तुलना में, अब स्वयम सहायता समू को मि मिलने वाले रण में 32 गुणा की वृद्धी हुई है, ये दिखाता है कि देश को, बैंकों को, हमारी बहनों के सामर्थ पर, उनकी उद्धम शिलता पर कितना भरोसा है?